इंवेस्टमेंट करते वक्त निवेशकों के पहला सवाल यही होता है कि आखिर कस्में निवेश किया जाए कि अच्छा रिटर्न प्राप किया जा सके आई जानते हैं कुछ High Return Investment के बारे में Shares और Stocks में निवेश का अर्थ है कि आप Equity Assets Class से सीधे जुड़ रही हैं Bombay Stock Exchange और फिर National Stock Exchange से जुड़े शेयरों में पैसा लगाने का मतलब सेकंडरी मार्केट से है यदि आप इन में Invest करना चाहते हैं तो आपको किसी Brokerage House के साथ Demet Account खुलवाना होगा यदि आप किसी बड़े रिस्क से बचना चाहते हैं तो यह ज़रूरी है कि Stocks में सीधे निवेश करने की बजाए अलग-अलग Sectors में पूझी को देखते हुए पैसा लगाएं फिलहाल कुछ वर्षों में Sensex में Return का औसत एक से तीन और पांच साल के अनुसार क्रमश 13,8 और 12.5 परसेंट रहा है अनुए Investments के मुकाबले Real Estate की कीमतों में अस्थिरता बहुत ज्यादा नहीं रहती सबसी अच्छी बात ये है कि महंगाई के मुकाबले इसकी कीमत अच्छी खासी बढ़ जाती है यानि इसमें निवेश घाटे का सौधा नहीं हो सकता निवेश करने के लिए हाज से ये अच्छा विकल्प हो सकता है मार्केट में ज्यादा रिस्क और ज्यादा रिटर्न देने वाले निवेश के धेरों विकल्प मौझूद है हलाकि लोग ऐसे ओप्शन्स चुनते हैं जो आपके पैसों को सुरक्षित रखने के साथ ही टैक्स पचाने में मदद करते हैं यदि आप इकविटी में निवेश करने में सहज नहीं है तो नज़ती की पोस्ट ओफिस में जाकर कई विकल्पों को देख सकते हैं